अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में हमारे पास पेपर है, Punjab University का पेपर है Mechanics का, जो कि MSc पार्ट वन का पेपर है, ठीक है। तो MSc पार्ट वन का जो पेपर है, हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में इसका सेक्शन वन कंप्लीट किया था, ठीक है। हमने इसका कंप्लीट सॉल्यूशन देखा और आज के वीडियो लेक्चर में हम सेक्शन टू का जो वो कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। और हमने के जैसे कि हमने सारे के सारे हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और उनके कंप्लीट सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। तो आप चाहते हैं कि आपके पास कोई भी ऐसा पेपर मिस ना हो सके जिसका सॉल्यूशन यानी कि हम आपको प्रोवाइड कर रहे हो लेकिन मिस हो जाए, आपको मिले ना, तो आपने क्या करना है, इसके लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। आप चाहते हैं कि आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो सके, कोई भी पेपर का सॉल्यूशन मिस ना हो सके, उसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। उसके अलावा जैसे कि ये सारे के सारे जो पेपर्स के सॉल्यूशन है, Punjab University के पेपर्स के सॉल्यूशन, ये स्टूडेंट्स की डिमांड पे हम बना रहे हैं, यानी कि स्टूडेंट को इन पेपर्स के सॉल्यूशन चाहिए। तो आपने क्या करना है, सब स्टूडेंट्स को शेयर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सब स्टूडेंट्स को इन पेपर्स के सॉल्यूशन मिले। जितना आप शेयर करेंगे इतना आपको पेपर्स के सॉल्यूशन मज़ीद डिफरेंट ईयर्स के पेपर्स के सॉल्यूशन मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि आप शेयर करेंगे तो हमें आपका फीडबैक भी मिलेगा, ठीक है। आपके, आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो आप लाइक भी करोगे तो हमें पता चलेगा आपको वीडियो कैसी लग रही है, आपको हमारा काम कैसा लग रहा है, तो हम उसके अकॉर्डिंग आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर और हम मूव करते हैं क्वेश्चंस की तरफ। और आज के वीडियो लेक्चर में हम सेक्शन टू डिस्कस करेंगे। पेपर हमारे पास Mechanics का है, Punjab University का पेपर है, MSc पार्ट वन का 2019 का, ठीक है, यानी कि 2019 का हमारे पास पेपर है। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास सेक्शन टू है, Punjab University का हमारे पास पेपर है Mechanics का, 2019 का पेपर है, MSc पार्ट वन का, जिसका हम कंप्लीट सॉल्यूशन देखने लगे हैं। तो हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में section two solve, section one solve किया था और आज के वीडियो लेक्चर में हम सेक्शन टू सॉल्व करने लगे हैं, जिसमें हमारे पास question number six part number A है। An X Y Z coordinate system rotates the angular velocity. आपके पास एंगुलर वेलोसिटी गिवन है with respect to fixed X Y Z coordinate having the same origin. If the position vector of a particle is given as, आपको पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर गिवन है, फाइंड करनी है आपने apparent velocity and true velocity at any time t, आपने ये कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे पास question number six part number A है, क्लियर। तो हमने इसका सोल्यूशन देखना है। नेक्स्ट हमारे पास question number six part number B है, तो हम इसको भी रीड आउट कर लेते हैं। तो हम पहले क्वेश्चंस को रीड आउट करेंगे एंड देन हम इनके सोल्यूशन एक साथ देखेंगे। और जैसे कि आपको पता है कि हम पेपर का सोल्यूशन दे रहे हैं, तो यहाँ पर बहुत सी चीज़ें मैं आपको शॉर्ट करवाऊंगी, डायरेक्ट करवाऊंगी, क्योंकि हम पेपर का सोल्यूशन देख रहे हैं, ना कि प्रॉपर लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ मैं, ठीक है। इसलिए जब वो वीडियो को शॉर्ट बनाने के लिए और आपके लिए, आपकी आसानी के लिए यहाँ पर जस्ट आपको सोल्यूशन प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास question number six part number B है।
Prove that the total angular momentum of a system of particles about any point O equals to the angular momentum of total mass assumed to be located at the center of mass plus the angular momentum about the center of the mass. Clear? तो आपने प्रूव करना है कि total angular momentum of the system of a particle at any point O equal किसकी होना चाहिए? Angular momentum of the total mass assumed to be located at the center of mass और plus angular momentum about the center of the mass, इसके इक्वल होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन पार्ट में ए है, तो हम इसको भी रीड आउट कर लेते हैं। Find the centre of mass of a uniform solid hemisphere of radius A. आपने क्या करना है? सेंटर ऑफ मैस यानी कि सी एम फाइंड करना है। किसका? यूनिफॉर्म सॉलिड हेमिस्फीयर और जिसका रेडियस, हेमिस्फीयर का रेडियस क्या है? आर इक्वल्स टू ए, यानी कि हेमिस्फीयर का रेडियस क्या है? ए है। आपने इसका सेंटर ऑफ मैस कैलकुलेट करना है। नेक्स्ट हमारे पास question number seven part number B है, तो हम इसको भी रीड आउट कर लेते हैं। हमारे पास instantaneous velocities of the particle at a point, in points में हमारे पास इंस्टेंटेनियस वेलोसिटीज डिफरेंट होंगी obviously of a rigid body are, आपके पास वेलोसिटीज इस टाइप की है, ठीक है, इन पॉइंट्स पे respectively with respect to a rectangular rectangular coordinate system, find the magnitude and direction. आपने मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन फाइंड करनी है किसकी? Spin of the body and the point at which the central axis cuts the X Z plane. जहाँ पे सेंट्रल एक्सिस का किसको कट्स करता है? एक्स जी प्लेन को। क्लियर? तो हम इन दोनों क्वेश्चंस के सोल्यूशन देखेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का part number A, then part number B, उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सेवन का पार्ट नंबर ए और पार्ट नंबर बी का सोल्यूशन देखेंगे। तो हम मूव करते हैं इनके सोल्यूशंस की तरफ, लेकिन इससे पहले एक चीज़ बात कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक मस्ट किया करें और अपना फीडबैक भी मस्ट दिया करें और सब स्टूडेंट्स को काइंडली शेयर करें। अगर आप शेयर करेंगे तो आपको बेस्ट कंटेंट मिलेगा, आई मीन टू से कि आपको पेपर्स के सोल्यूशन मिलेंगे। क्लियर? तो हम मूव करते हैं सोल्यूशंस की तरफ। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास सेक्शन टू है, question number six part number A and X Y Z coordinate rotates the angular velocity. आपके पास एंगुलर वेलोसिटी है with respect to fix X Y Z coordinate system having the same origin. आपके पास एंगुलर वेलोसिटी गिवन है। If the position vector of the particle is given as, आपको पोजीशन वेक्टर भी गिवन है, आपने फाइंड करना है apparent velocity at any time T. तो अपेरेंट वेलोसिटी का फॉर्मूला आपके पास क्या है, क्योंकि आपने अपेरेंट वेलोसिटी फाइंड करनी है तो अपेरेंट वेलोसिटी का आप फॉर्मूला लिख लेंगे। क्लियर? यहाँ तक आप नोट करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको आर गिवन है, यानी कि आपके पास पोजीशन वेक्टर गिवन है, तो पोजीशन वेक्टर का आप क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to T. Differentiate करने के बाद आप अपेरेंट वेलोसिटी का फॉर्मूला लिखेंगे, ठीक है।
क्लियर। Uh, लेकिन सबसे पहले आपको पता है कि as we know that true velocity at any time, किसी भी टाइम पे true velocity is given as true velocity this one, clear. अब आपके पास डब्ल्यू गिवन है और आर भी गिवन है, इनका क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे क्योंकि यहाँ पर डब्ल्यू क्रॉस आर चाहिए, क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे तो आपके पास ये वाली टर्म आ जाएगी, क्लियर। तो आप देखें आपने D R by D T calculate किया और डब्ल्यू क्रॉस आर भी कैलकुलेट किया और जस्ट आपने वैल्यूज रिप्लेस करनी है और आपके पास आंसर आ जाएगा। यहाँ पे पास question number six part number A का आंसर है। नेक्स्ट हम question number six part number B की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपके पास question number six part number B का सोल्यूशन है। तो इसके सोल्यूशन में लेट करते हैं कि आपके पास आई आर आई है be a P V of the of the particle I th particles relative to O and R the position vector of the centre of mass C relative to origin यानी कि ओ, क्लियर। और आपने इसी तरह से यहाँ पे लिए आर आई प्राइम लिया है, ठीक है, R I prime the P V of the particle I relative to C, clear, यानी कि पी वी मीन्स के पोजीशन वेक्टर, क्लियर। और आर आई इक्वल किसके है, R I prime plus R के, और आपने इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दिया और इसको डिफ्रेंशिएट किया। डिफ्रेंशिएट करने के बाद आपने जस्ट बताया कि वी आपके पास क्या है, आपने यानी कि पूरा का पूरा इसको डिटेल में बताया कि V is the velocity of the center of mass relative to O and V I is the velocity of the particle I th, V I, V I H, ठीक है। वी आई आपके पास क्या है, आई एथ पार्टिकल की वेलोसिटी है, और वी आई प्राइम आपके पास क्या है, is the velocity of the particle relative to C, clear. यहाँ तक आप नोट करेंगे। तो देखिए next, the total angular momentum of the system about O is, आपके पास टोटल एंगुलर मोमेंटम और आपने इस टोटल एंगुलर मोमेंटम को कैलकुलेट करते हुए इक्वेशन वन और equation number three, sorry equation number two और इक्वेशन नंबर थ्री बनाई है और आप इसको सारे को कैलकुलेट करेंगे, यहाँ तक आप नोट करेंगे। ठीक है, आप equation number three three implies लिखें, इक्वेशन नंबर थ्री में आप जो है वो सारी की सारी रिप्लेसमेंट करेंगे और आपके पास आंसर आ जाएगा। आपके पास question number six part number B है। नेक्स्ट हम question number seven part number A की तरफ मूव करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास question number seven part number A है। फाइंड करना आपने centre of mass of a uniform solid hemisphere of radius A, जिसका रेडियस ए है, और आपने ये डायग्राम भी ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। और लेट करना है अपने पास एक सॉलिड हेमिस्फीयर है, दिस वन देखें ये आपके पास एक हेमिस्फीयर है, ठीक है, हेमिस्फीयर इस तरह से, ठीक है। आप और इसका मास क्या है, एम है, और इसका रेडियस क्या है, ए है। The centre of mass will lie on the vertical line passing through the center of the hemisphere, which is also normal to the base. Now consider, uh, uh, consider an element disc at a height y from the base of the hemisphere. आपने हेमिस्फीयर की बेस से एक हाइट लेट की है जो कि वाई है। The mass of the element disc equal किसके होगा? डी एम के होगा। क्लियर यहाँ तक आप नोट करेंगे। Width of the disc equal किसके है? डी वाई के। The radius of the disc equal किसके है? R equal to square root of A square minus y square by Pythagoras theorem ठीक है? पाइथागोरस थ्योरम के according mass of the disc D M equal किसके डेंसिटी क्रॉस वॉल्यूम के, यानी कि डी एम की वैल्यू आपके पास क्या है? दिस वन डी एम किसकी इक्वल है? डेंसिटी क्रॉस वॉल्यूम के, और डेंसिटी ऑफ़ वॉल्यूम आपने पुट किया तो आपके पास डी एम की आ गया। नेक्स्ट आपके पास देखें डी एम दिस वन ये डी एम की वैल्यू है। और नेक्स्ट आपके पास क्या है? Y coordinate of the centre of mass equal किसकी है? वाई सी इक्वल किसकी है? One over M integral y d m आपके पास one over M as it रहेगा इंटेग्रल भी एज इट वाई भी एज इट और डी एम की जगह ये सारी की सारी वैल्यू पुट कर देंगे हम नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ तक आप सारा का सारा नोट करेंगे। तो देखें स्टूडेंट्स हमने y c as it one over m भी एज it integral y भी एज इट और डी एम की जगह डी एम की वैल्यू हमने पुट कर दी। इसको इंटीग्रेट करेंगे इंटीग्रेट करेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा जो कि आपके पास सेंटर ऑफ़ मैस है, जो कि आपके पास थ्री ए ओवर एट आ गया और ये आपके पास आंसर है। क्लियर अब हम मूव करते हैं अपने question number seven part number B की तरफ़। तो देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास question number seven part number B का सोल्यूशन है। तो इसके लिए हम लेट करते हैं ए बी सी आपके पास क्या है गिवन पॉइंट्स हैं और ये आपके पास कुछ वेलोसिटीज़ हैं इन पॉइंट्स की। पहले ये आपके पास पॉइंट्स हैं और ये आपके पास इनकी वेलोसिटीज़ हैं, ठीक है। लेट कहते हैं let take A as a reference point A को आप अगर रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, यहाँ तक आप नोट करेंगे और या साथ आप ये डायग्राम भी ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट आपके पास आर टू आर टू आप कैलकुलेट करने के लिए आप फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला आपके पास के आर टू इक्वल है R C minus R A ठीक है, जो आपके पास पॉइंट्स हैं आर सी और R A now the velocities velocities के लिए भी same v one v two आप कैलकुलेट करेंगे। As we know that v one किसके इक्वल है? डब्ल्यू क्रॉस आर वन के velocities in the terms of angular momentum आपने वेलोसिटी निकालनी in terms of angular momentum तो आपने यहाँ पर W cross W cross R one किया है, ठीक है वी वन निकालने के लिए। तो यहाँ पर आपने क्रॉस प्रोडक्ट लेके ये टर्म आ गई, यहाँ से आपने क्या करना है कॉफिशेंट्स को कंपेयर करना है, किसके कॉफिशेंट को आई जे और के के कॉफिशेंट्स को इन इन दोनों को आपस में कंपेयर करना है क्लियर तो देखिए स्टूडेंट्स कॉफिशेंट को कंपेयर करते हुए हमने डब्ल्यू थ्री की वैल्यू निकाली है जो कि ज़ीरो आई है। नेक्स्ट आपने वी टू कैलकुलेट करने के लिए, यानी कि एंगुलर एंगुलर वेलोसिटी आप कैलकुलेट करें तो इसके लिए आप डब्ल्यू क्रॉस आर टू करेंगे। जब इनका क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे तो आपके पास ये टर्म आ जाएगी। अब यहाँ से भी आप आई जे और के को कंपेयर करेंगे, ठीक है?
तो अब देखिए आपने कोएफिशिएंट को कंपेयर करते हुए डब्ल्यू टू की वैल्यू निकाली जो कि वी ओवर टू ए आई है। इसी तरह से डब्ल्यू वन की भी आपने वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो डब्ल्यू वन की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आप V one equals to W cross R one करेंगे, ठीक है। तो आपके पास यहाँ से डब्ल्यू वन की वैल्यू आ जाएगी जो कि square root square root three over two V आया है। यानी कि आपने एंगुलर वेलोसिटीज फाइंड आउट कर ली हैं, तो एंगुलर वेलोसिटी जो भी आई हैं आप यहाँ पे W one, W two, W three या ओमेगा, डब्ल्यू या ओमेगा आप कर लें, बेस्ट वे आप ओमेगा है वैसे, तो ओमेगा वन, ओमेगा टू और ओमेगा थ्री की जगह वैल्यू से प्लेस करेंगे। और देखिए यहाँ पे पास एंगुलर वेलोसिटीज आ गई। अब एंगुलर वेलोसिटी का आप मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करेंगे। मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करके आपने क्या करना है, नेक्स्ट डायरेक्शन कोसाइंस कैलकुलेट करने हैं। तो डायरेक्शन कोसाइन कैलकुलेट करने के लिए आपको एंगुलर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे पास डायरेक्शन आप कोसाइंस आ गई हैं, ठीक है। लेट करते हैं next, let P be any points on the center axis uh, with Q as a reference point, then QP आप कैलकुलेट करने के लिए आपको W cross A B calculate करना पड़ेगा, V A, ठीक है, यानी कि W cross velocity V A ये आपको कैलकुलेट करने का पड़ेगा। सबसे पहले तो आपने क्रॉस प्रोडक्ट कैलकुलेट करना है W cross V A, ठीक है। तो हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं सबसे पहले, फिर यहाँ पर सारी की सारी डाटा कैलकुलेट करके इस इक्वेशन में पुट करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको क्यू पी कैलकुलेट करने के लिए ये फार्मूला यूज़ करना है। फार्मूला यूज़ करके फार्मूला यूज़ इस तरह से करना है कि यहाँ पर W cross sorry omega cross V A है, तो आपने सबसे पहले इसको कैलकुलेट करना है और इसको ओमेगा स्केयर से मल्टीप्लाई करके प्लस करना है के ओमेगा, ठीक है। तो आपके पास क्यू पी आ जाएगा, दिस वन क्लियर। देखा यहाँ तक आप कैलकुलेट करेंगे और ये आपके पास आंसर है question number seven part number B का। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर ए है, तो क्वेश्चन ए को हम रीड आउट कर लेते हैं। Work out the moment of inertia at the centre of the ellipsoid. Ellipsoid की इक्वेशन आपके पास x square over a square plus y square over b square plus z square over c square equals to one. आपने इस पर वर्कआउट करना है, तो हम इसका भी सोल्यूशन देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास सोल्यूशन है question number eight part number A का। The moment inertia moment inertia of the volume element dr of the mass rho dr about z axis is given as this one. यहाँ से आप इस तरह का सारा नोट करेंगे, यहाँ तक आप नोट करेंगे with diagram, clear students. Next हम लेट करते हैं x इक्वल किसके, ए एक्स के, और इसको इंटीग्रेट करते हैं और इसको पोलर फॉर्म में चेंज करते हैं, यानी कि कार्टेशियन से पोलर फॉर्म में चेंज करेंगे। पोलर फॉर्म में चेंज करने के बाद हम इसको इंटीग्रेट करेंगे finally with respect to theta, clear. देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेट करने के बाद यहाँ तक आप सारा का सारा नोट करेंगे और इसको भी इंटीग्रेट करना है ना, इसको भी सॉल्व करना है बेसिकली।
इस इंटेग्रल को सॉल्व करने के लिए आपने सब्स्टिट्यूशन करनी है। यहाँ पर पुट करेंगे आर इक्वल किसके है, साइन फाई के, और डी आर इक्वल किसके, कॉस फाई डी फाई के, और आर इक्वल टू जीरो जब होगा तो आपके पास फाई इक्वल किसका जगह जीरो के, यानी कि लिमिट भी चेंज हो जाएगी। लिमिट चेंज करने के बाद आप इंटेग्रल्स को सॉल्व करेंगे। इंटेग्रल्स को सॉल्व करके आपके पास आंसर आ जाएगा one over two M into A square plus B square, और ये आपके पास आंसर है question number eight part number A का। नेक्स्ट हम question number eight part number B को रीड आउट करते हैं एंड देन हम इसका भी सोल्यूशन देखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास question number eight part number B है। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास क्या है, क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। A rigid body which is symmetric about an axis has a point fixed on this axis. Discuss the rotational, uh, motion of the body. Assume that there is no forces acting on there, then the reaction force at the fixed point. Also calculate the uh, process, uh, नहीं यहाँ पर ब्लर है, frequency in the case of the, यहाँ पर अगेन ब्लर है, रोटेटिंग अबाउट इट्स एक्सिस। आपको मैं लास्ट पेपर दिखा दूंगी, वहाँ से आप क्वेश्चन जो आराम से question number eight part number B note in कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर नज़र आ रहा है तो समझ नहीं आ रही यहाँ पर लिखा हो क्या होगा। यहाँ पर कैलकुलेट लिखा हुआ, कैलकुलेट प्रिकॉशन फ्रिक्वेंसी, ठीक है, प्रिकॉशन यहाँ पर लिखा हुआ। एनीवेज हम इसका सोल्यूशन देखते हैं। सोल्यूशन में हमारे पास चूज करते हैं एक्सिस ऑफ द सिमेट्रिक, कौन एक्सिस ऑफ सिमेट्रिक्स हम जब वो चूज़ कर देते हैं और हम यहाँ पर लेते हैं कि आई वन इक्वल किसके आई टू के है। यहाँ तक आप नोट करेंगे और आप डायग्राम भी ड्रॉ करेंगे। क्लियर? देखिए स्टूडेंट्स, ये आपने डायग्राम ड्रॉ करनी है, ठीक है, कम्प्लीटली। और इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री आपने बना ले। अब यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री में देखें आई थ्री और आई ओमेगा थ्री का जो प्रोडक्ट है वो ज़ीरो है। आई अब इनमें से या आई थ्री ज़ीरो हो सकता है या ओमेगा थ्री, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ओमेगा थ्री इक्वल ज़ीरो है जबकि I does not equal to zero. Clear? ये अपने केस यहाँ पर लगाना है आई थ्री में, इसको आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। स्टूडेंट्स हम ओमेगा थ्री को लेते हैं कांस्टेंट से ए, हम ए ले लेते हैं ओमेगा थ्री को, हमारे पास इक्वेशन नंबर फोर फाइव आ जाएगी, ठीक है। और हम बाय यूजिंग फोर, फोर को यूज़ करते हुए हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और यहाँ तक हम सॉल्व करेंगे और के को हम ले रहे हैं, के यहाँ पर क्या है, के इक्वल है I three minus I one over I one into A, ठीक है। दिस वन ये के की वैल्यू है। यहाँ तक आप नोट करेंगे। नेक्स्ट आप यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट करेंगे।
तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक नोट करेंगे। यहाँ पर हम जो वो आ, काम करने लगे हैं now the precaution frequency is given by next हम जो प्रिकॉशन फ्रिक्वेंसी पे काम करेंगे। जी इस टी इक्वल किसके one by two into I omega one square plus I two omega two square plus I three omega three square और ये आपके पास टी है टी इसको आप इक्वेशन नंबर ए का नाम देंगे और आप आपके पास डब्ल्यू वन किसके इक्वल है C cos of K T W two आपके पास इक्वल है C sine of K T और डब्ल्यू थ्री इक्वल है ए के। ये सारी की सारी वैल्यूज़ आप इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे क्योंकि यहाँ पे डब्ल्यू वन डब्ल्यू नहीं सॉरी ओमेगा है ओमेगा वन ओमेगा टू और ओमेगा थ्री है। तो इनकी जगह इनकी वैल्यूज़ पुट कर देंगे आप। इक्वेशन नंबर ए में सारी की सारी वैल्यूज़ पुट करेंगे और आपके पास आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है find the moment of inertia of the rectangular plate of the sides A and B about a diagonal. आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करना है किसी रेक्टेंगुलर प्लेट का ऑफ द साइड, कौन सी साइड ए और B about and diagonal, diagonal के अबाउट आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करना है। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन है, सेक्शन टू हम सॉल्व कर रहे हैं। Punjab University का हमारे पास पेपर है Mechanics का, जिसका हमने सेक्शन टू सॉल्व किया है, एमएससी पार्ट वन का पेपर है। तो ये हमारे पास सेक्शन टू का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसका हम पार्ट नंबर ए कर रहे हैं, देन हम पार्ट नंबर बी का सोल्यूशन देखेंगे। लेकिन इससे पहले आ, आ, इसका सोल्यूशन हम आ, स्टार्ट करें तो आपको एक चीज़ याद करवाना चाह रही हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब बस किया करें ताकि आपको जब वो हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले, उसके लिए आप बेल बेल आइकन को भी साथ प्रेस करेंगे। और आपको और भी बहुत से पेपर्स के सोल्यूशन मेरे चैनल से मिलने वाले हैं, तो सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक मस्त दिया करें, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर भी करें। तो सोल्यूशन हमारे पास क्या है, the equation of the diagonal is given by, आप इक्वेशन ऑफ डायगोनल लिखेंगे और इस सारे को सॉल्व करेंगे, कंसीडर करेंगे एक एलिमेंट है, an element in rectangle rectangle which is perpendicular to the diagonal. आपने एक एलिमेंट लिया है जो कि क्या है, परपेंडिकुलर किसके डायगोनल के है, ठीक है। तो देखिए the dimension of the element, element की डायमेंशन किसकी इक्वल है, डी एक्स डी वाई के। Density of the rectangle rho, rectangle की डेंसिटी को किससे हम डिनोट करते हैं, रो से, और रो इक्वल किसके होता है, मैस ओवर एरिया के होता है, ठीक है।
और mass of the element mass of the element किसके इक्वल होगा? Rho into area of the element के लिए डी एम इक्वल किसके होगा? Rho d x d y के। आप यहाँ पर क्या करेंगे? Now moment of inertia of the rectangle about its diagonal is I equal to double integral integral 0 to a and integral 0 to b rho dx dy ठीक है? और आप यहाँ पर सारी की सारी वैल्यूज पुट करेंगे और इंटेग्रल्स को सॉल्व करेंगे। इंटेग्रल को सॉल्व करके आप लिमिट अप्लाई करेंगे, ठीक है? Upper limit minus lower limit. तो नेक्स्ट स्टेप में हम जो लिमिट्स पुट कर लेते हैं, upper limit minus lower limit apply करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा one over twelve m into two a square plus two b square minus three a b. ये आपके पास आंसर है question number eight part number question number nine part number A का। नेक्स्ट हमारे पास question number nine part number B है, तो हम पहले इस क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। Mark out the relationship between the time rate change of angular momentum of a rigid body relative to the area fixed in the space and in the body respectively using the principle of angular momentum formulate the Euler's equation of the motion. आपने Euler equation of the motion भी फॉर्मुलेट करनी है। तो यहाँ पे पास question number nine part number B है, तो हम इसका भी सोल्यूशन जल्दी से देख लेते हैं। Number nine part number B है और इसका सोल्यूशन है इफ द रिजिड बॉडी, आपके पास एक रिजिड बॉडी है, ठीक है, और आपने चूज करना है principal axis having the direction of the unit vectors. In unit vectors की डायरेक्शन इस तरह से है, ठीक है, respectively. Then the angular momentum becomes, angular momentum आपके पास एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला लगाया आपने, इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दिया और नेक्स्ट आप जब वो आ, आ, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, और इसको इक्वेशन नंबर ए का नाम देंगे और इक्वेशन नंबर ए का नाम देते हुए आपने क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन को डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है। आपने इक्वेशन नंबर ए में फॉर्मूला लिखा है और इक्वेशन नंबर वन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास इक्वेशन नंबर टू आ जाएगी और ओमेगा किसके इक्वल होता है, omega one E one, omega two E two plus omega three E three. तो इसको भी हम यूज़ करेंगे कहीं ना कहीं। इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करें, यानी कि इनका क्रॉस प्रोडक्ट लेना है और क्रॉस प्रोडक्ट लेते हुए आपने इक्वेशन नंबर बी बना देनी है यहाँ तक। आपके पास एस एक्स और B stand for the space के body. Now Euler's equation of the motion using the principle of the angular momentum. आप आइलर्स इक्वेशन की फॉर्म इसको फॉर्मुलेट करने के लिए आप काम करेंगे, ठीक है। यूज़ किसको करेंगे, प्रिंसिपल ऑफ एंगुलर मोमेंटम। आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आप नोट करेंगे और इक्वेशन नंबर फोर बना लेंगे, ठीक है। यहाँ से आप, आप इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे और ये आपके पास आंसर है question number nine part number B का। यहाँ तक आपने नोट करना है और ये आपके पास आंसर है।
नंबर सिक्स पार्ट नंबर ए और बी का कंप्लीट सोल्यूशन देखा। क्वेश्चन नंबर सेवन भी हमने रीरोट किया और इसका हमने पार्ट नंबर ए भी किया है सॉल्व और पार्ट नंबर बी का भी सोल्यूशन देखा। Question number eight part number A और बी का सोल्यूशन देखा। Question number nine part number A और बी का हमने कंप्लीट सोल्यूशन देखा है। यानी कि आज के वीडियो लेक्चर में हमने Mechanics का पेपर है हमारे पास, Punjab University का एमएससी पार्ट वन का, इसका हमने सेक्शन टू देखा है। पेपर है हमारे पास 2019 का, यानी कि 2019 का। कोई भी चीज़ अगर समझ नहीं आती तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट किए मस्ट करें, ठीक है, ताकि आपको और भी डिफरेंट ईयर्स के पेपर्स के सोल्यूशन मिल सकें। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।